मथुरा धर्मनगरी वृंदावन के चैतन्य विहार स्थित महिला आश्रय सदन में एक बुजुर्ग महिला की संदिग्ध अवस्था में मौत हो गई। महिला का अधजला शव आश्रय सदन की मंजिल के सीढ़ियों में पड़ा मिला। मृतक महिला पिछले आठ वर्षों से महिला आश्रय सदन में रह रही थी। मौके पर पहुंची पुलिस और फॉरेंसिक टीम ने मामले की जांच शुरू कर दी है। रविवार को सुबह करीब 9 बजे चैतन्य विहार स्थित महिला आश्रय सदन में उस समय हड़कंप मच गया, जब सदन की महिलाओं ने सदन की पहली दूसरी मंजिल की सीढ़ियों पर अपने साथ रहने वाली वृद्ध महिला का अधजला शव देखा। सदन की अधीक्षिका और चौकीदार मौके पर पहुंचकर देखा तो सभी के होश उड़ गए। महिला के शव के पास एक माचिस पड़ी मिली, किसी तरह का ज्वलनशील पदार्थ नहीं मिला। वहीं आश्रय सदन के प्रभारी संतोष मिश्रा ने पुलिस को घटना की जानकारी दी। मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा और जांच शुरू कर दी है। फॉरेंसिक एक्सपर्ट की टीम भी मौके पर पहुंची और जांच पड़ताल की। घटना की सूचना पाकर सीओ सदर रमेश कुमार तिवारी एवं डीपीओ अनुराग श्याम रस्तोगी भी मौके पर पहुंचे। महिला आश्रय सदन में महिलाओं के साथ अधीक्षिका महिला आश्रय सदन के प्रभारी संतोष मिश्रा ने बताया कि मृतक महिला बहत्तर वर्षीय गायत्री डे पिछले आठ साल से सदन में महिलाओं के साथ रह रही थी। यह मूल रूप से पश्चिम बंगाल के जिला गोपालपुरा के थाना आंध्रो बंगाल क्षेत्र के गांव बांकुड़ा की रहने वाली है। उन्होंने बताया कि महिला को शनिवार की रात करीब सात बजे तक देखा गया। महिला ने शनिवार की शाम को प्रतिदिन वितरित होने वाली चाय और टोस्ट लिए थे। रविवार की सुबह करीब 9 बजे जब सदन की महिलाएं छत पर धूप सेकने के लिए गई तो उन्हें सीढ़ियों में अधजली अवस्था में महिला का शव मिला और उन्होंने इस बात की जानकारी हमें दी। वहीं कोतवाली प्रभारी अनुज कुमार का कहना है कि महिला आश्रय सदन में वृद्ध महिला का अधजला शव मिला है। शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। आत्महत्या या हत्या का पता लगाया जा रहा है। दोनों ही बिंदुओं पर जांच की जा रही है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के बाद ही इस केस में कुछ स्पष्ट हो सकेगा। मौत का कारण पता नहीं चल सका है। INBCN NEWS के लिए मथुरा से अजय ठाकुर की रिपोर्ट।